सो हेलोट्स व्राइज क्या हाँ आल चराव से भी लोग का आज हमार बसिंग करने जा रहे हैं एंटी स्पोर्स के तरफ से रहने वाला एंके 1400 का कीबोर्ड यह कोई ऐसा वासा कीबोर्ड नहीं है यह एक RGB गेमिक कीबोर्ड है यह मैंने खरीद है Amazon से और इसका प्राइस में प्राइस में फड़ा है 545 रुपीज इसका प्राइस उपर निचा होता रहा है कभी आपको 645 रुपीज देखने के लिए मिल जाएगा क वहां से आप लोग चेक आउट कर लेना आज हम इस कीबोर्ड का टेस्टिंग करेंगे बिल क्वाइटी बागरा A to Z आप लोगो दिखाएंगे अन्डा 600 रुपीज पे यह वर्थ इट है या फिर नहीं वो भी मैं बताऊंगा तो चलिए जाए देने करते हैं मैंने वरे दुलखाम टुमेंड चैनेल चलिए इसको अन्बॉक्स करते हैं तो गाइस बॉक्स तो देख सकते हो लिटरली बहुती बड़िया ग्रैफिस के साथ बनाय गया है यहाँ पे इसका मॉडल नंबर है MK1400 प्रो बैकलीड गेमिंग कीबोर्ड लिखा हुआ है वहाँ पे है आपका ब्रैंड नेम एंड स्पोर्ट्स RGB के साथ आपको देहने के लिए मिल जाएगा नीचे भी आपको सेम लिखा हुआ है प्रो बैकलीड गेमिंग कीबोर्ड MK1400 पीछे इसका कुछ फील चार्स बगर देहने के लिए मिल जाएगा और इसका रियल प्राइज यहां पे लिखा हुआ है देह सकते हो जो कि है 1099 रुपीज यहां पे कीबोर्ड फंक्सान्स पूइच स्पेसिपिकेशन लिखा हुआ है चलिए अब हम इसको फटक से खोल लेते हैं यह रहा हमारा चाकू तो यह रहा हमारा कीबोर्ड बॉक्स को हम साइट पर रख देते हैं और कुछ नहीं है पहले इसके अंदर देखने के लिए मिल जाएगा कूछ रिजिस्टर्स पेपर्स वगरा दे सकते हो और यहां पर है इसका बुक्लेट मतलब वारेंटी कार्ड और यूजर मैनुवल एक साथ ही दिया हुआ है और यह रहा हमारा मेन कीबोर्ड देख सकते हो कितना सुन्दर एक कलर पैटर्न किया गया है फॉइट अर्ब्लेक के साथ इसका अंदर दो कलरısı ऑप्छान भी दिखने के लिए मिल जाएगा एक यह हुआइट ब्लैक के साथ fusion ऑयर हो यह तब black हो जाएगा और जो black color आण यह white हो जाएगा उसका प्राइस थोड़ा सा ज्यादाथ है इससे बर black ज्यादा glow करेगा और बहुत ही बढ़े रहेगा देसकते हो keys वगरत तो बहुत ही बढ़े देहने के लिए मिल जाएगा सॉफ्ट टास्ट के साथ आता है कोई भी एक्स्ट्रा साउंद देखने के लिए नहीं मिलता है बहुत ही सॉफ्ट है और नीचे दे सकते हो ऐसा आपको पूरा देखने के लिए मिल जाएगा इसके अंदर यहां पर भी NG Sports का ब्रैंडिंग दिया हुआ है यहां पर है इसका जो नम लॉक कीज है वो साब यहां पर देखने के लिए मिल जाएगा बहुत ही बड़िया आपको देखने के लिए मिल जाएगा इसका लुक्स पीछे की बाने बात करें पीछे आपको कोई अलग सा देखने के लिए मिल गा मतलब जो भी कीबोर्ड होता है उसके अंदर यहां पर और यहां पर एक फ्लैप होता है जिससे आप इसको स्टैंड कर सकते हो बड़िसके अंदर वह देने के लिए नहीं मिल लगा जब आप ऐसे रखोगे तो यह आटोमेटिकली यह उंचा हो है टेंगेल फ्री केबिल है दे सकते हो केबिल भी बहुत ही बढ़िया है यहां पर आपको सिल्वा प्लेटेड यूएस बी दिखने के लिए मिल जाएगा चलिए अब हम इसको ओन कर लेते है तो गाइस मैंने ओन कर दिया है अब देख सकते हो कितना सुंदर लग रहा है दे अब लेट के साथ देने के लिए मिल जाता है यह है इसका और जीबी चेंज करने का बटन यहां पर ऐसे करके आप अप अन्ली ओन और और अफ कर सकतो इसका इसके अंदर जो मतलब पैटर्स होता है बाकि सब और जीब कीबोर्ट का वह आपको इसके अदर देखने के लिए मिलेगा क्योंकि पहले ही बता दिया था प्राइज है अंडर फाइवनेट उपीज तो जिदना मिला है वही बहुत ही बढ़िया है बाकि सब क्वालिटी बगड़े तो बहुत ही बढ़िया देखने के लिए मिल जाएगा मैं आपको इसका एक टाइपिंग सांट टेस्ट आ बाकि बढ़िया बड़िया थाइद टेस्ट तेस्ट आ एक टाइबागा मैं पयां आपको इसका पर फाइट आपको टूशल वाल नंगर तो जाएट झापकी बढ़िया राषे मान आपकी बढ़िया थाईब़ा है लूर लगवाईब क्या इसका घजा है जाद लगे तो गाइस overall conclusion के बारे बात करें तो ये keyboard मेरे को बहुती बढ़िया लगा under 600 रूपीज keys वगरा और कोई भी delay देखने के लिए नहीं मिलेगा गेम बहुती बढ़िया कर सकते हो और इसके अंदर combination key भी देने के लिए मिल जाता है ये भी बहुती बढ़िया बात है मतलब shortcut key जो है और बहुती durable membrane के साथ ये बना गया है PVC का आपको durable cable भी देने के लिए मिल जाएगा weight भी बहुती कम है 470 gram ओली देखने के लिए मिल जाता है और 104 keys देखने के लिए मिल जाता है इस keyboard पे तो खाइस कैसा लगा आजके gaming की वो comments में ज़रूर बाता ना और आजके लिए बस इतना ही विल जाएक और नेए विड़े बता बगले stay safe stay fit and bye bye